नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। तो निकाय चुनाव अब अप्रैल मई में ही होने की उम्मीद है। डेली न्यूज़पेपर में खबरें दी गई हैं, आप सभी ने देख भी लिया होगा। तो यहाँ पर ज़्यादा हम आपका समय नहीं लेंगे। और एक दूसरी खबर यहाँ पर और दी गई है न्यूज़पेपर के माध्यम से, और इस खबर की जानकारी या फिर ये न्यूज़ कल ही आ गई थी। कल एक कार्यक्रम में उप मुख्यमंत्री जी के द्वारा इस बात की घोषणा की गई थी कि 8000 पदों पर हम चार वर्ष में स्टाफ नर्सों के पदों को भरेंगे, भर्तियां करेंगे लिखित परीक्षा के माध्यम से। और पहले चरण में लगभग जो है 1800 के आसपास पदों पर भर्ती की जाएगी। लिखित परीक्षा की जिम्मेदारी भी दे दी गई है संजय गांधी पीजीआई को, और इसी तरह से इसको लेकर के यहाँ पर निर्देश दे दिया गया है, निर्णय ले लिया गया है। फिलहाल में एएनएम बानवे बारह भर्ती प्रक्रिया को लेकर के स्वास्थ्य मंत्री जी से कुछ समय पहले बात हुई थी, तो उन्होंने कहा था कि आप लोग मुख्यमंत्री जी से मिलिए। तो क्या ये भर्ती आपके अंतर्गत नहीं आती है उप मुख्यमंत्री सर के अंतर्गत? ये उन्हीं के अंतर्गत ये भर्ती भी है, और इस भर्ती को पूरा कराने को लेकर के सरकार की तरफ से पहल होना चाहिए। तीस दिसंबर को चयनित बहनें अपने ज्वाइनिंग को लेकर के लखनऊ में मुख्यमंत्री आवास पर धरना देंगी। और ये सोचिए कि कितने दूर से कौन बहनें आ रही हैं। लोग रिजर्वेशन टिकट करा चुके हैं, कुछ लोग करा रहे हैं अभी। दूर दूर की बहनें आएंगी ठंड के मौसम में, परिवार भी उनका है और बच्चे भी होंगे, परिवार होंगे, किस प्रकार से उनके साथ उनके गार्जियन भी आएंगे। तो बहुत तरह की दिक्कतें उनको होने वाली है। बहुत सारी बहनें होंगी जो कहीं ना कहीं दूर के क्षेत्रों में होंगी, जहाँ से उनके लिए आने जाने में कम से कम दो दिन का समय तो उनका केवल आने जाने में चला जाएगा। यानी तीस दिसंबर को धरना है तो उनतीस तारीख को उन्हें आना होगा और तीस को धरना होगा, फिर वापस घर जाएंगे तो फिर अगले दिन ही घर पहुंचेंगी सुबह तक। आज हमने आप सभी को उससे कहा था कि ट्विटर कैंपेन करेंगे। कल लेखपाल वालों का ट्विटर कैंपेन है, इसलिए हम लोग आज ही ट्विटर कैंपेन करेंगे उनतीस दिसंबर को। माफ़ी चाहूँगा, अट्ठाईस दिसंबर को, उनतीस कल है। उनतीस दिसंबर को लेखपाल वालों का ट्विटर कैंपेन है सुबह नौ बजे से। और आज जो है आप सभी के लिए ट्विटर कैंपेन का कार्यक्रम है शाम छः बजे से लेकर के रात को नौ बजे तक लगातार ट्वीट्स और रीट्वीट्स करना है, शाम छः बजे से लेकर के रात नौ बजे तक। देखिए, ऐसा हो सकता है कि कुछ बहनें इस समय फ्री ना हो, इस समय उनके पास कार्य हो, लेकिन दस बीस मिनट का समय आप सभी को निकालना है। सुबह के लिए भी हमने सोचा था, लेकिन सुबह भी बहुत सारे बहनें जो संविदाकर्मी बहनें होंगी ड्यूटी पर जाती होंगी, दोपहर को भी समय सबके पास हो या ना हो, तो शाम का ये एक ऐसा समय है जहाँ पर सत्तर अस्सी परसेंट लोग फ्री रहते होंगे। आधे घंटे के लिए ही सही, एक घंटे के लिए ही सही, दस बीस मिनट के लिए ही सही, तो लगातार हम सभी को कोशिश करनी है। आज हम लोग ट्विटर कैंपेन करेंगे, उसके बाद तीस तारीख को सिलेक्टेड बहनों के द्वारा धरना दिया जाएगा मुख्यमंत्री जी के आवास पर। और धरना का मतलब है कि हम लोग अपनी निवेदन, अपनी बात माननीय मुख्यमंत्री जी तक पहुंचाना चाहते हैं, बस इतनी सी बात है। कोई वहां पर प्रदर्शन थोड़ी करना है, केवल बड़ी संख्या में बहनें पहुंच करके अपनी बात निवेदन करेंगे हम लोग माननीय मुख्यमंत्री जी से कि आखिर सर ये ज्वाइनिंग को लेकर के आपके सौ दिन की कार्य योजना में शामिल भर्ती और कितना समय लगेगा।
बात रही कोर्ट मैटर की, तो कोर्ट मैटर तो भी आगे भी मिलेंगे, तो इसका क्या मतलब है, इससे तो फिर भर्ती पूरी कैसे होगी? तो कोर्ट में जो भी मैटर है वो कोर्ट मैटर चलते रहे, उनका निस्तारण करवाए अपना आयोग सरकार, लेकिन यहाँ पर जो सिलेक्टेड बहनें हैं उनकी ज्वाइनिंग की प्रक्रिया कंप्लीट करा दी जाए। किसी भी कोर्ट मैटर से कहीं से कोई भी रोक नहीं है, लेकिन आप देखेंगे कुछ लोग अनावश्यक भ्रम फैलाते हैं कि जब तक कोर्ट का मैटर फाइनल नहीं होगा आप सबकी भर्ती ज्वाइनिंग नहीं हो पाएगी। तो इसका मतलब है कि फिर अभी आगे पता नहीं कितना समय लग जाए, अभी आगे कुछ और भी इसी तरह से कोई कोर्ट का ऑर्डर आ जाए, तो फिर उसको लेकर के फिर महीना दो महीना फिर भर्ती आगे लटक जाए, फिर कोई नया उसमें आदेश आ जाए। तो ये सब चीज़ें केवल कहने वाली होती हैं, हमें किसी की बात पर ध्यान नहीं देना है। ये भर्ती आपकी है, ज्वाइनिंग आपकी होगी, बाकी लोगों से क्या मतलब है। उनके लिए कहना आसान होता है कि दो महीने तक भर्ती नहीं, ज्वाइनिंग नहीं हो पाएगी अभी जब तक कोर्ट का मैटर फाइनल नहीं होगा, लेकिन दिक्कतें कितनी आप सभी को हो रही है ये शायद किसी को अंदाज़ा नहीं होता है ना, तो सरकार को यहाँ पर चीज़ें समझ में आ पा रही हैं शायद, ठीक है। और इसी के साथ साथ देखिए यहाँ पर जो provisional वाली बहनें हैं, आप सभी का साथ दिया जाएगा। जो हमारे फ्रेश की बहनें हैं वे भी आपका साथ देंगे, जो लखनऊ के आसपास की हैं। आप लोगों के लिए भी धरने का आयोजन किया गया है दो जनवरी को लखनऊ में, और आप बहनें भी लगातार आयोग से, सचिव सर से बात करते रहिए कि सर हमारी फाइलें, हमारे जो जो भी प्रक्रिया है, बहुत ज़्यादा काम नहीं बचा है, शायद एक दिन का भी काम ना बचा हो। आपके provisional पर डीबी पर कार्य हुआ है बीच में, मतलब किसी को बुला करके किसी की डीबी नहीं कराई गई, लेकिन आयोग ने अपने स्तर से फाइलों को जो आपके रिजल्ट है उसको लेकर के वहाँ पर उन्होंने अलग अलग उसमें बनाई है कैटेगरी कि किन में क्या समस्या है, किन में क्या समस्या है, किन में किन अभ्यर्थियों को बुला करके उनसे एफिडेविट लेना है, या फिर उसमें कोई डॉक्यूमेंट्स में कोई दिक्कत है, कोई माइनर मिस्टेक है, जो कुछ भी चीज़ें हैं। क्योंकि हमने आपको बताया था कि डीबी के समय बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स आपके इधर उधर हो गए थे, जल्दी जल्दी में डीबी कराया जा रहा था, कुछ बाहर के भी स्टाफ बुलाए गए थे, और रिजल्ट भी जब दिया गया था आयोग की तरफ से, तो आयोग के लिए तो बहुत जल्दी ही था रिजल्ट देने में, हमारे आपके लिए तो जल्दी नहीं था, काफ़ी समय लिया गया था, महीने भर का उसमें आ, समय लिया गया था। तो उसी वजह से वहाँ पर बहुत सारे बहनों में जिनके भी डॉक्यूमेंट्स में कोई भी थोड़ी बहुत उसमें माइनर मिस्टेक पाई गई, provisional दे दिया गया था। तो बहुत ज़्यादा काम नहीं बचा है। दो जनवरी को आप सभी के लिए धरना है लखनऊ में, और जो भी हमारे फ्रेश की बहनें होंगी सब लोग साथ देंगी आपके लिए लखनऊ के आसपास की। इसी तरह से आप लोग भी सब लोग एकजुट होकर के, हम फ्रेश में हो provisional में हो, इससे मतलब नहीं है। आप सभी आठ हज़ार आठ सौ इकतीस सेलेक्टेड बहनें हैं। आप ये सोचिए जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है वे बहनें अपने सिलेक्शन के लिए कोशिश कर रही हैं, जिन्हें पता भी नहीं है कि उनका होगा भी कि नहीं होगा, लेकिन वे कोशिश कर रही हैं। आप लोग तो सिलेक्टेड हैं, चाहे provisional में हो चाहे फ्रेश में हो, सबका होना है। तो तीस दिसंबर को मुख्यमंत्री जी के आवास पर धरना दिया जाएगा और तीस दिसंबर को कुछ और भी धरने होंगे। तो तीस दिसंबर को सभी जो सेलेक्टेड बहनें हैं ज्वाइनिंग को लेकर के धरना देंगी और जो भी हमारे भाई बंधु लखनऊ के आसपास के या जो भी थोड़े दूर के भी हो, आप सभी लोग भी ज़रूर साथ दीजिए। और आज शाम को छः बजे से लेकर के नौ बजे तक हम लोग ट्विटर अभियान करेंगे, ट्विटर कैंपेन करेंगे। और सबका तो नहीं पता, लेकिन हमारे द्वारा ये तीन घंटे का पूरा समय आप सभी के लिए आज दिया जाएगा। मैं सब सारे काम छोड़ करके तीन घंटे में केवल आपको ट्वीट और रीट्वीट करता रहूँगा। लगातार मैं लिंक आपको प्रोवाइड कराऊंगा और कुछ ग्रुपों में भी आज मैं शेयर करने की कोशिश करूंगा ताकि कुछ लोग और इसमें साथ दे सके जो भले ही आपकी भर्ती से संबंधित हो या ना हो, क्योंकि हम और भी भर्तियों के लिए कोशिश करते हैं। तो क्या वे लोग हमारे हमारे ट्विटर अभियान में साथ नहीं दे सकते हैं? कुछ हमारे लेखपाल के भी अभ्यर्थी, हम उनसे भी निवेदन करेंगे कि वे लोग भी भैया हमारे इस ट्विटर मुहिम में साथ दीजिए। आपके दस बीस ट्वीट से कहीं ना कहीं हमारे इन बहनों को ज्वाइनिंग को लेकर के आज हमारा जो ट्विटर कैंपेन रखा गया है, हमारा ट्विटर कैंपेन सफल हो जाएगा। तो सब लोग साथ दीजिए, जिनको भी ट्विटर ट्वीट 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 करने में कोई भी समस्या हो या फिर आपके पास अकाउंट ना हो, यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोज मिल जाएंगे। थोड़ा सा आप पाँच दस मिनट का अगर आप समय निकाल करके कोशिश करेंगे तो आप सबको पता चल जाएगा किस प्रकार से चीज़ें करनी है, अकाउंट ना हो तो अकाउंट कैसे बनाना है। अधिक से अधिक लोग, कम से कम पाँच सौ या फिर जितने अधिक लोग इस मुहिम में जुड़ सकें, आप सभी को जुड़ना है। हैशटैग आपको हम बताएंगे दोपहर तक। हैशटैग के लिए आप बिल्कुल परेशान मत होइएगा, हैशटैग हम एक बना चुके हैं लेकिन अभी आपको बताएंगे नहीं। हैशटैग आपको हम दोपहर के आसपास तक या फिर दो ढाई तीन बजे के आसपास तक आपको हैशटैग बता देंगे। उसी हैशटैग के साथ हमें ट्वीट और रीट्वीट करना रहेगा। पुराना वाला हैशटैग जो भी है उसको छोड़ दीजिए अब। और जो कुछ भी जानकारी कहीं से भी प्राप्त हो रही है, वास्तविकता यही है कि कन्फर्म कुछ भी नहीं है, केवल एक्सपेक्टेड होता है, कुछ उसमें चीज़ें सकारात्मक भी मिल जाती हैं, लेकिन जब तक आपकी प्रक्रिया शुरू नहीं हो जाएगी, जब तक शासन से निर्देश हो नहीं जाएगा, तब तक कुछ भी कन्फर्म नहीं माना जाएगा और तब तक हम लोग लगातार कोशिश करते रहेंगे। और आप सभी बहनों से भी हमारा निवेदन है कि आप लोग परेशान बिल्कुल मत हुआ करिए, बस थोड़े थोड़े दिन की बात है, हम लोग कोशिश कर रहे हैं, धैर्य थोड़ा सा रखें और, और जो भी कोशिश हम लोग अपने स्तर से कर सकते हैं। और आज के ट्विटर की कैंपेन मुहिम में भी आप सभी लोग जरूर जुड़िए। धन्यवाद।